वेलकम टू सरदान्दा का डेकॉर तो आज हमारे पास जो गाड़ी आई है वो क्रेटा का बिल्कुल बेस मोडल आया हुआ था तो इस गाड़ी में हमने बिल्कुल बेस से टोप कनवर्ट किया है इसमें हमने अलोए बगारा काफी सारी जो असेसरी है वो ओरिजिनल हुंड़ करने यगे लगारा क्ला हुए घ्रम बात में आपको दिखांब हैं मैं क्या-क्या मुडिकेशन की इफिए यह बेस मोडल गाड़ी इमारे पास आए थी तो इस गाड़ी में हमने जो छेंज किया वह फ्रंट गृल इंस्टॉल किया है वह यह देख सकते हूं और यह व्लीज प्रोपर फिटिन के साथ इस गाड़ी के अंदर हमने फोगलाईट इंस्टॉल किया है अब बात करते हैं अब आधायर और अलोई के बारे में तो ान्र whip यो इन्सटॉल कि हैं देख सकते हो यह गाड़ी बिल्कुल व्कुलल हो चुक और यह उप लगाएं वह भी औरीजनल होंड़े इस गाड़ी के अंदर लगाए गए हैं तो बात करें वर्केंग की तो वर्केंग में आपको एक बर दिखा भी देता हूं तो प्रोपर वर्केंग में रहेंगा यह तो यह देख सकते हो और इसमें हमने जो ट्रीम भी चेंज़ किया वह ट तो मोडल वाला The Prim install शोगे बात करें सैट मिरर के स्विच की तो यहां पर सैट मिरर टा स्विच भी इंस्टोल किया गया है तो जो इस गाड़ी के अंदर हमने हेंडल लगाए है वह ओरिजिनल होंडेगी के हैंडल लगाए है बेस मोडल में जो हैंडल आते हैं वह यह वाले हैंडल लगके आते हैं तो इस गाड़ी के अंदर हमने लगाए हैं वहीं इंस्टोल किया है बात करें दोर वाइजर भी इस गाड़ी के लगाए गई है अब बात करते हैं रूफ रेल के ने तो रूफ रेल में आपको एक बार दिखा देता हूं तो यह देख सकते हो जो रूफ रेल इस गाड़ी के लगाई गई है वह वह Abbeyus quality में रूफ्रेल लगाई गी है हमें तो बात करें लगाई गैघ के साथ लगाई गी है अब बात करते हैं सारक्फिन आंटीने की तो यहमने उर summertime किया है वो भी दो को समें हो रिजनल लगाया काभ़ी आपको दिखा देता हूं मैं तो इस गाड़ी में लगाया गया जो camera in install किया गया यह देख सकते हूं यहां पर दो camera लगाये गया इस गाड़ी के अंदर आब बात करते हैं parcel tray की और डिगी मैट की तो इस गाड़ी में हमने ओरिजिनल होंडे की पार्सल ट्रे भी लगाई है और साथ की साथ में डिगी मैट भी इंस्टोल किया गया है अब बात करें इंटिरियर के बारे में तो इंटिरियर में भी काफी सारी मोडिफेसन इस गाड़ी के अंदर की गई है वो भी एक बार आपको दिखा देता हूँ तो सबसे पहले बात करते हैं शीट कवर के बारे में तो शीट कवर है जो आपको दिखा देता हूँ तो यह देख सकते हो हमने शीट कवर इंस्टोल किया है वो प्रोपर फिटिंग के साथ फुली बकट शीट कवर इस गाड़ी के अंदर लगाएँ है बात करें fitting की तो यह देख सकते हो आप fitting है जो proper रहने वाली है और साथ की साथ में जो हमने इसमें लगाए है निचे की floor matting की है और मैट लगाए है इस गाड़ी के अंदर वह भी आपको दिखा देता रहेंगे तो ये देख सकते हो इसके निचे का आथ हैं अब बात करते हैं जो साइड मिलस्टाल कि में उसके do तो यह देख सकते हैं यहां पे left right के जो औरिजनल ट्वीटर विइंसिटोल किया है जो होंडेई के बोस के ट्यूटर आते हैं वही हमने इसमें साइड मिरर की जो यहां पर लगाएं देख सकते हो आप तो अब बात करें स्टेरिंग कंट्रोल की और क्रूज कंट्रोल की तो यह जो दोनों चीज़ें हमने लगाई है इस गाड़ी के अंदर विद वायर के साथ ओरिजिनल होंडे की इंस्टॉल किया है तो यह देख सकते हो गाड़ी की लुक बिल्कुल चेंग हो जाती है अंदर की तरफ से आप देख सकते हो और अब मैं आपको दिखा देता हूं जो हमने इसमें लगाई है स्टेरिंग कंट्रोल क्रूज कंट्रोल साइड मिरर फोग लाइट फ्रंट ग्रिल्स आल अब असेसरी हमने इसमें जो ल और आप यह वह हमने इसमें चलाया है इसके साथ कामरी समय आप देख सकते हो फुली जो में इसके में वह मृinचक्ट ओर स्वेस्ट पर पिछे बॉस के अरड़ॗंडिके अंदर ओर डंपिंग CD सब्सक्राइब भी का ना अदर चुतल किया ब kayam यह दो यहन से भी आप स्क्राइब प्रकring कर सकते हो यह भी प्रोपर वरकिंग में रहेंगे और यहां से आप अपने शीशे को अडजस्ट कर सकते हो, लेफ्ट राइट के उप्सन भी हैं दोनों और साथ की साथ में प्रोपर वर्क करेंगे यह तो अगर आप चाते हो अपनी गाड़ी को बेस से टूप कनवर्ट करवाना तो